हेलो फ्रेंड्स आपको ले जाने वाला हूं यहां सबसे पहले आप देख सकते हो जो टिकेट है पर आप कह देता है चालीज रुपए और ओल्लाइन प्रतीस की बढ़े है यहां से एंट्री होती है इसके जब सामने यह गार्डन है यह मरकबरा बना हुआ है दोस्तों काभी अच्छा लगता है यहां पर दिन के टाइम पर अभी गर्मी है तो आप अवोईड कर सकते हो दिन में जाना बट कोशिश करो चाल बजे के बाद जाओ यहां पर भूमने के लिए एक दो घंटा बहु भी पकड़ना पड़ेगा तो कि मैंट्रोटेशन से इसकी दूरी जो एलग हो तीन किलों मिट्र के आसपास है तो फ्रेंस अब नाचों कुद्व मिनार के तरफ जैसा कि आप देख सकते हो सामने काफी उची मिनार है यह भारत में बेक्षिन दिल्दी शेहर के महरोली भाग में स्थिद्ध है इटो से बनी विस्व की सबसे उची मिनार है एक दिल्दी का एक फेमस इस्टोरिकल प्लेस में से एक है इसकी उचाई तो ऐसी दिवार आपको कंजीन देखने के लिए में मिलेगी सिरु दिल्दी में देखने के लिए तो ज्यादा से ज्यादा तूरिक्टाते हैं यहां पर जैसा कि आपको सामने दिखा रहा है यहां पर काफी जादा भीड़ है गाईसा संडे भी नहीं है लेकिन तब भी आज सुक तुबार का दिन है यह आप देख सकता अगर आप दूर से अल्टरा वाइड एंगल से सूट करते तो यह मिनार बहुत ही जादा प्यारी लगती है आप यह आप फोटो सूट कर सकते हो ताब है अच्छी वीडियोग्राफ ही होती है यहां पर है नहीं सारे लोग यहां इस्टाग्राम की वीडियो सूट करते हैं बहुत सारे टूर स्टाथ है अपाइड है यहां थी से आर प्रूस्टा रहते हैं बीस से तीसे आर इसे पहले बिस्नु स्टम्प के नाम से भी जाना जाता हो था बाद में से रिकर्स्ट्रक्ट कराया गया बदू द्वारा अपसे इसका नाम कुतु मिनार रगी यह अलाई दिन का जोबड़ा है इसे अलाई मिनार भी ओलते है इसके अंदर आप देख सकते हो क्या बना होगा यह मकवरा टाइप का अगर आप दूली भूमने आयो तो इस जाए दिरूए आना है यहाद आपको बहुत सारे डिजाइन है आप अच्छी अच्छी चीज़ देखने के लिए मिल जाएगी अलाई मिनार दिखार हो यह कंड़ दूला आपको जा लाइव लाइवन नरों थे लिक आप इसके जश्ट सामने पा रहा करें यहाँ भी आप फैमलीं के साथ आ सकते हैं और वीकेंड के जीव होगा करसे को रहत दोस्तों आशक्टेल आपको यह वीडियो अच्छी लगी अगर आपके वीडियो तो प्ली लाइक करें सब्सक्राइब करें वाग्यामें से अगा इस वीडियो को अभी दिश्क्राइब के साथ शेयर को थेंक्यों नित्या लिए दिया है तक लिए वाय वाय थाटाइब